देव गुरु विरस्पती को बुद्धी और सिच्छा का कारक माना जाता है। गुरुवार को विरस्पती देव की पुजा करने से दन, विद्या, मानसम्मान, पर्तिष्टा और कई अन्यमनोवांचित, फल्प की प्राप्ती होती है। धार्मिक गरंथों के अनुसार गुरुवार को भगवान विरस्पती की पुजा का विदान है। गुरुवार के दिन वरत और कथा सुनने से घर परिवार में सुक्सम्रिद्धी बनी रहती है। आईए जानते हैं गुरुवार वरत कथा के बारे में। गुरुवार वरत कथा कथा के अनुसार प्राचीन काल की बात है किसी राज्य में एक बड़ा पड़तापी और दानी राजा राज करता था वहे हर गुरुवार को वरत रखकर दीन दुख्यों की मदद करके पुन्य करता था परन्तु ये बात उसकी राणी को अच्छी नहीं लगती थी वह ना तो वरत करती थी और ना ही दान पुर्ण्य में विस्वास रखती थी इतना ही नहीं वह राजा को भी ऐसा करने से मना करती थी एक समय की बात है राजा सिकार खिलने के लिए वन गए घर पर रानी और दासी थी उसी समय गुरु विरस्पति देव सादू का रूप धारण कर राजा के दर्वाजे पर पिक्छा मांगने आए सादू ने जब रानी से बिक्छा मांगी तो वह कहने लगी है सादू महाराज मैं इस दान और पुन्य से तंग आ गई हूँ आप कोई ऐसा उपाई बताई जिससे की सारा धन नश्ट हो जाए और मैं आराम से रह सकूँ इतना सुनकर ग्रसपती देव ने कहा हे देवी तुम बड़ी विचित्र हो संतान और धन से कोई दुखी होता है अगर अधिक धन है तो इसे सुब कार्यों में लगाओ कुमारी कन्याओं का विभा करवाओ विध्याले और बागवगीच्यों का निर्मान कराओ जिससे तुमारे दोनों लोग सुद्रेंगे परन्तु सादू की इन बातों से रानी को खुशी नहीं हुई उसने कहा कि मुझे ऐसे धन की आवशक्ता नहीं जिसे मैं दान दूँ और जिसे संबालने में मेरा सारा समय नश्ट हो जाए तब सादू ने कहा अगर तुमारी ऐसी ही इच्छा है तो मैं जैसे तुमें बताता हूँ तुम वैसा ही करना गुरुबार के दिन तुम घर को गोबर से लीपना अपने बालों को पीली मिट्टी से दोना राजा से हजामत बनवाने को कहना भोजन में मास मदीरा का परियोग करना कुमारा समस्त धन नश्ट हो जाएगा इतना कहकर सादू के रूप में बिरस्पति देव अंतर ध्यान हो गई शादू के अनुसार कही बातों को पूरा करते हुए राणी को केवल तीन बिरस्पति बार ही बीटे थे कि उसकी समस्त धन समपति नश्ट हो गई गोजन के लिए राजा का परिवार तरसने लगा तब एक दिन राजा ने राणी से बोला कि हे राणी मैं दूसरे देश को जाता हूँ क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मुझे जानते हैं इसलिए मैं कोई छोटा कारिया नहीं कर सकता ऐसा कहकर राजा दूसरे देश चला गया वहाँ जंगल से लकडी खाट कर लाता और सहर में बेचता इस तरह वह अपना जीवन व्यतीत करने लगा इधर राजा के पर देश जाते ही राणी और दासी दुखी रहने लगी एक बार जब राणी और दासी को साथ दिन तक बिना भूजन के रहना पड़ा तो राणी ने अपनी दासी से कहा हे दासी पास ही के नगर में मेरी बहन रहती है वै बड़ी धनवान है तू उसके पास जा और उससे कुछ ले आ ताकि थोड़ी बहुत गुजर बसर हो जाए दासी राणी की बहन के पास गई उस दिन गुरुवार था और राणी की बहन उस समय बिरस्पतिवार की खता सुन रही थी दासी ने राणी की बहन को अपनी राणी का संदेश दिया लेकिन राणी की बड़ी बहन ने कोई उत्तर नहीं दिया जब दासी को राणी की बहन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वै बहुत दुखी हुई और उसे कुरोध भी आया दासी ने वापस आकर रानी को सारी बात बता दी ये सुनकर रानी ने अपने भाग्यों को कोसा उधर रानी की बहन ने सोचा की मेरी बहन की दासी आई थी परन्तु मैं उससे नहीं बोली इससे वे बहुत दुखी हुई हुई कथा सुनकर और उजा समाप्त करके वे अपनी बेहन के घर आई और कहने लगी हे बेहन मैं दिरस्पतिवार का वरत कर रही थी तुमारी दासी मेरे घर आई थी परन्तु जब तक कथा होती है तब तक ना तो उठते हैं और ना ही बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली बताओ दासी क्यूं आई थी रानी बोली बेहन तुम से क्या चिपाऊं हमारे घर में खाने तक को अनाज नहीं है ऐसा कहते कहते रानी की आखे भर आई उसने दासी समेट पिछले साथ दिनों से भूके रहने की बात अपनी बेहन को बता दी रानी की बेहन बोली देखो बेहन भगवान विरस्पती देव सबकी मनों कामना को पून करते हैं देखो शायद तुमारे घर में अनाज रखा हो पहले तो रानी को विस्वास नहीं हुआ पर बेहन के आगरह करने पर उसने अपनी दासी को अंदर भीजा तो उसे सचमुच अनाज से भरा एक घड़ा मिल गया ये देखकर दासी को बड़ी हैरानी हुई दासी रानी से कहने लगी है रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम वरत ही तो करते हैं इसलिए क्यों ना इनसे वरत और कथा की विधी उचली जाए ताकि हम भी वरत कर सके तब रानी ने अपनी बहन से विरस्पतिवार वरत के बारे में पूछा उसकी बहन ने बताया विरस्पतिवार के वरत में चने की दाल और मुनक्का केले के जड़ में अर्पित करे तथा दीपक जलाएं वरत कथा सुने और पीला पूजन ही करे इससे विरस्पती देव और भगवान विश्णु परसन्न होते हैं वरत और पूजय की विदी बताकर रानी की बहन अपने घर को लोट आई साथ दिन के बाद जब गुरुवार आया तो रानी और दासी ने वरत रखा वै घुरसाल में जाकर चने और गुर ले आई फिर उसने उससे केले की जर्त था भगवान विश्णु की पूजा की अब पीला भूजन की चिंता बोले कर दोनों बहुत दुखी हुई चुकि उन्होंने वरत रखा था इसलिए विरस्पती देव उनसे परसन्न थे वै एक साधारण व्यक्ति का रूप धारण कर दो थालों में पीला भूजन दासी को दे गए भूजन पाकर दासी परसन्न हुई और फिर रानी के साथ मिलकर भूजन गरहन किया उसके बाद वै सभी गुरुवार को वरत और पूजा करने लगी विरस्पती देव की किरपा से उनके पास फिर से धन संपत्ति आ गई परन्तु रानी फिर से पहले की तरह आलश्य करने लगी तब दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इस परकार आलश्य करती थी तुम्हें धन रखने में कश्ट होता था इस कारण सभी धन नश्ट हो गया और जब देव विरस्पती की किरपा से धन मिला है तो तुम्हें फिर से आलश्य होने लगा है रानी को समझाते रुए दासी कहती है कि बड़ी मुसीबतों के बार हमने ये धन पाया है इसलिए हमें दान पुन्य करना चाहिए धूकों को भोजन करना चाहिए और धन को सुबकार्यों में खर्च करना चाहिए इससे तुमारे पुल का यश बढ़ेगा स्वर्ग की प्राप्ती होगी और पित्र परसन होंगी दासी की बात मानका रानी अपना धन सुबकार्यों में खर्च करने लगी इससे पूरे नगर में उसका यश बढ़ने लगा बिरस्पतिवार वरत कथा के बाद शर्दा के साथ आर्टी की जानी चाहिए इसके बाद परसाद माटकर उसे घरण करना चाहिए अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल S.N.O.S को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद